हेलो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं हर्याणा पब्लिक कमीशन सर्विस की तरफ से निकली बैकेंसी एक जल्चर डवलोमेंट ऑफीसर के बारे में जिसमें हम डिसकस करेंगे इसकी सहली के बारे में एज लिमिट, एप्लिकेशन फीस कितनी जाएगी, इंपोटेंट डेट्स क्या रहेंगी, इलीजिबिल्टी क्राइटेरिया क्या रहेगा, स्लैक्सन प्रोसीजर क्या रहेगा और एपलाई कैसे करना है इन सब के बारे में हमें देखना है, वीडियो में अंतक बने रहें, चलिए स्टार्ट करते हैं हर्यडा पबले सर्विस कमीशन की तरब से निकाली हुई ये वेकेंसी हैं, इसमें दो पोश्ट निकली हैं, 700 वेकेंसी हैं इसमें पहली वेकेंसी है, अगरिकल्चर डवल मेंट ओफीसर, एड मिनिश्टरे tentang क्रेड, जिसकी 600 वेकेंसी हैं अगरिकल्चर डवल मेंट ओफीसर, एफो, सोयल चंजर्वेशन and सोयल सर्वे के लिए 100 वेकेंसी हैं इसके लिए इसमें सैलली के अगर हम बात करें इसमें तो 35,400 से लेके 1,12,400 रुपए तक सैलली रहेगी पर मंत ये FL6 के अकोर्डिंग रहेगा और इसकी Age Limit के अगर हम बात करें इस Vacancy के लिए AFO के लिए इडियो की इस Vacancy में अगर हम Age Limit की बात करें तो ये 18-42 साल के लोग इलीजिवल हैं जो की एक जून 2022 को 18-42 साल के हुए हैं वो लोग इलीजिवल हैं फाइव यर का Relaxation दिया गया है OBC, SC, Unmarried Women के लिए एडिवो के लिए अभी हम बात करते हैं इलीजिवल क्रैडिरिया की तो इसमें BSC Agriculture and BTEC Agriculture वाले Student भर सकते हैं इस Form के लिए इसमें दो selection procedure में दो चीज़न आहींगी पहला रिटन एक्जाम होगा second one interview होगा then आपका selection होगा अब हम बात करते हैं इसके application fees की तो इसमें 200 रुपए के fees है जो कि females के लिए SC, OBC A and OBC B के लिए ESM category of Haryana only and 1000 की fees है जो कि other general student है general category के और फिर other state के candidate है उनके लिए जो PWD जो disabled में आते हैं उन लोगों के लिए कोई fees नहीं है वह भी केवल only Haryana के student के लिए है इसकी हम date के बारे में बात करें अगर तो 24 तारिक को यह vacancy रिलीज हुई थी 29 तारिक के लिए 29 जून से यह application इस्टार्ट होने वाले हैं 19 जुलाई इसके last date है fees की वी depositation की last date 19 जुलाई होगी important link आपके लिए मिल जाएंगे इस video के description में और हमारी website एक्रिमून पर भी आपको यह vacancies अवेलवल हैं तो आप बहाँ पर जाके विजिट कर सकते हैं अगर आपके लिए कोई query हैं टेक्निकल सपोर्ट चाहिए हो तो यह एच पी एस सी के तरफ से यह दो नंबर दिये गए हैं तता यह email ID दी गई है इस पर आप 9 से 6 बज़े की बीच में आप call करके email कर सकते हैं वहाँ पर आपको update मिल जाएगी